हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अज का टैपिक है तोसंतंत्र रेस्प्रेटरि सिस्टम के अंतरगत फेफणों और उसे संबंदित गतिवीदियों का अध्यन किया जाता है तो फेफणों के बारे में उसे संबंदित जो भी गतिवीदिया उसके सभी जियों में भज्य पदार्थों से उर्जा मुक्त करने के लिए कि क्रिया होती है संब्सक्राइब क्या सके तो मुख्य उद्द्ध से उर्जा परप्त करना होता है तो और पेजंवा हो सभएज़वा ज्यादा संभावना है ज्यादा तरह क्या होता है कि फिर सब्सक्राइब तो अधार बटा गया है इस एह एक जैसा सब्सक्राइब और एक और यहां फिर आवसकता नहीं होती है इसमें अनुपस्थिती में भोजय पदार्थों का अप घटन किया जाता है इसमें आक्सिजन की आवसकता नहीं होती है तो यहां पर आप घटन ज़ोते आप घटन क्या आप घटन क्या है किसी भोजय पदार्थों को दीरे दीरे और झाप घटते कश ठोड़ेन के अच्धि करन आप मतला और मतला खृण क्रिया करना चिजन के साथ यहां पर क्रिया क्राया जाता है आक्सिजन के साथ क्रिया क्राया जाता है तो आक्सिजन बोलता है यहाँ पर आक्सिजन नहीं होता है इसमें तो आप घटन होता है है इसलिए इसमें कम उर्जा मुक्त होती है और इसमें आक्सीकरन में अधिक उर्जा मुक्त होती है कि अनाक्सी सोसन इस तुसन क्रया से एलकोहाला कारबन डाइक्साइड का निरमाण होता है जैसे भोजन है हमारा इसी को तो आक्सिका तो आक्सिकार्ण करना इसी से प्राप्ट करनी है और भोजन से आप घटन के द्वारा ती ओटू कारबन डियाक्षाइड में बदल जाएगा प्लस तू सीटु एच फाइप ओएच यहीं है एथिल एलकोहाल और उसके बाद उर्जा मुक्त हो जाएगी तो मुख्य का मुख्य उद्धेश से क्या था उर्जा प्राप्त करना सब्सक्राइब करना ही होता दो कारबन है तो एथिल एलकोहाल होगा एक कारबन होता तो मेथिल एलकोहाल होता तीन कारबन होता प्रेपील आप जानते होंगे तो इसमें क्या होता है अनाक्सी सोचन में क्या होता है किसका निर्माड होता है एलकोहाल का निर्माड होता है और उर्जा मुक्त होती है आं ए्टी सुसंट में अनक्सिकर्ण में कार्बन डएकसाइड और एथील इलकॉहाल बनता है और आक्सिसन में यह भोजन है हमारा ग्लुकोज उसके बाद आक्सीजन आया यहां पर अक्सिकरन होता है ना कि आक्सिजन से घ्रिया होती है अक्सिकरन मने अभी बता है मतलब आक्सिजन आया यहां पर उसके बाद यह दोनों मिलकर कि अनाक्सिजन में खाद मैं अनाक्सिजन में ग्लूकोज की एक उसे टू एटीपी उर्जा मिलती है यहां ग्लूकोज का एक उटीपी मिलेगी इसमें आप घटन के द्वारा होता है तो इसमें उर्जा कम मात्रा में होती है एक ग्लुकोज के और चुछा मिलती है इसमें ज्यादा उर्जा कितने मिलती है इसमें ज्यान रखेंगे क्षिका में होता है जब कि माइट्रो कांड़या में होता है जय हम सब्सक्र पड़े थे तो माइट्रोकांड्रिया में होती है तो आक्सिकरन की प्रक्रिया यानि कि आक्सिसोसन कहां होगा माइट्रोकांड्रिया में होगी अनाक्सिसोसन अनाक्सिसोसन यह दरसल अनाक्सिसोसन जो है तो प्रोकरियोट्स आप कोशिका चप्टर ने पढ़ चुके हैं तो प्रोकरियोट्स में क्या होता है अभी कोशिका का अभी केंद्रक का माइट्रोकंड्रिया का इत्यादी का निर्माण ही नहीं हुआ होता है तो जब माइट्रोकंड्रिया का निर्माण ही नहीं हुआ भी तो यह कहाँ होगा फिर कोशी का द्रवे में रियक्षन होती है जो है कोशी का द्रवे में होती है और अक्सी को नियुकोज को अक्सीजन के साथ जलाना तो बनेगा अभी हमने देखा इसको इसे स्वसन बोलेंगे यहीं वाला है गुलकोज है आक्सिजन यह कार्बन डायक्साइड मिले जल मिला और उर्जा मिली अड़ती से टीपी की का इन नुटिंड राईफास प्यट्यटिवी का मतलब होता है इसे बोलते हैं सवसन की अभिक्रिया आभ पाउधे क्याकरते हैं वाईउ Midnas से कारबन डाजर्द गषाइड गरहन करते हैं और अपनी जड़ों दवारा मिट्टी से जल गरहन करते हैं तो Carbon Dioxide मिला उन्हें और उन्हें जल मिला इसके उनके पास प्रकास होता है तो प्रकास की और हरतलवक की अनुपन स्थिति में यह जो है प्रकास करें करके प्रकास यह जयता है और उसके बाद रिलीज कर दी जाती है और इस अभिक्रिया को बोलते है तो यह वाला उद्धा स्वास मतलों सांस लेना है यह अनिक्वाद आदर खी झेचा यह सांस लेना है तो शॉसशन रिस्पिरेशन और रस्भास में अन्दर क्या होता है वाय मंडल से हवा को अंदर ले जाएंगे और ले जाकर अभिक्रिया कर लेने के बाद यब हवा बाहर निकलेगी अंदर जाना और बाहर जान निकलना यह क्या है स्वक्षवास है उसमें जो अभिक्रिया होती है उसमें ती नित्यादि होता है कि आप ये भावति क्रिया आप बता है यह रसाइनिक क्रिया कश्टा पर डिफीजी और कर सकते हैं कि आप कोचिंग जाते हैं और कोचिंग जाते हैं तो सभी लड़के कोचिंग जाते हैं लेकिन कुछ लड़के पढ़ने के लिए जाते हैं और वो पढ़ाई करते हैं और पढ़ाई करते हैं कहां क्लास के अंदर जाकर पढ़ाई करते हैं और वो रसाइनिक रूप से यहनी कि अभिक्रिया करते हैं अपने दिमाग के साथ अभिक्रिया करते हैं अपने दिमाग को रिशर्च में लगाते हैं और वहां से कुछ सीख कर निकलते हैं तो वह एक प्रकार से रसानी क्रिया है वह कोजिंग के अंदर पढ़ते हैं क्या कोशिका के भीतर होती है कुछ लड़के जाते हैं सिर्फ लाल पिला देखने के लिए बाहर से देखकर चले कोई मतलब नहीं पढ़ाई से टीचर आया नहीं आया वो क्या पढ़ाया नहीं पढ़ाया उसे कोई मतलब नहीं है तो वह क्या होते हैं कोशिका से बाहर होते हैं उनको बाहर बाहरी हिस्तर पर सिर्फ देखने से मतलब है तो लाल पिला देखने के लिए जाते हैं तो बाहर पढ़ता है नहीं होती है एंजाइम क्या होता है दरसल है जब हम लोग पाचन तंत्र डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ेंगे तो वहां पढ़ेंगे एंजाइम हलांकि इंड्रोक्राइट सिस्टम में भी बता चुका हो है कि गरंथिया दो प्रकार के अंत्रसावी अब भहिस गरंथिया को हम लोग पाचक गरंथियां भी बोलते हैं क्यों कि पाचन में एंजाइम मुख्य भूमी का निभाता है और इंजाइम को करता है इसके बारे में तो एंजाइम आप सिर्फ इतना जाने अभी हाल-फिल-हाल यहां पर क्या तो इनजाइम को चोट देता प्लस mauul-하시는 email लेने और सोडने में इसमें एंजाइम के छुडने में इसमें कि एमकुष्ण प्रक्रुण क्षून लेन ओर चुडने में ज्वstatान ही होती है जभकिस्वर sout संसन प्रक्रिया में नंट्रीक में होती है इसमें लोक्षबास में और जब लोग देख रहे हैं करना है जब कि रसाने का होती नहीं होती लेकिन आपको अंधर लेने के लिए और बाहर लेने के लिए खर्च करने पड़ेगी है तो उर्ज्ट में घर्च को जाती है ढ review बनती है नहीं कि सिर्फ मों होती है तो नैंतर कोई क्र sabemos धो २ होती है इसमें कि अंतर किया होता है तो कि अखेजर को और अंदर गिश्चते हैं आंधर कर दो स्वारण को भार फेकते हैं स्वार इसमें में ग्लुकॉज आक्सिकर न होता है यह उर्जा उत्पन्ण स्वच्छवास ऑर इस सथा नमैंतर स्वच्छवास में उर्जा का उपभोग होता है इसमें उज्टरफण होती है अब जाएंगे अगर पढाइग करने के लिए तो तो इसलिए कुछ और दानंव द property साथ अप्यक्रिया करा ऊंथितेदल श्वसद में और थान में क्या आंतर है अब निंत्र वालें झ información यह अर्ष्क डालश का पर component इंद्सीन इंयांत्रड में होती है कि कमबश्टन दहन क्या है यह और नियंत्रिक त्रसानिक अभिक्रिया है यह आक्सिकरण प्रक्रिया है अक्सिकरण प्रक्रिया दोनों है दोनों में आक्सिजन तो नों में आक्सीजन के साथ ही अभिक्रिया होती है इसलिए दोनों क्या है कि दोनों की भी होता है किसी चीज को जलाना नाराग्ण ले ले लिजी आपर नुद्ध क्ला लागा दिया तो एक प्रकार से अर श्वसं क्या हुआ आँक उसमें पुलकोज क्या सकता होगी भोजन को अक्सिजन के साथ अभिक्रिया करा दो सब्सक्राइब इसमें इसे श्वसंब इसमें लकड़ी को जलाए तो वहां भी अक्सिजन के साथ अभक्रिया कराए क्योंकि आक्सिजन नहीं हो गया तो लकड़ी भी नहीं जिलेगी कि सोसन में मुक्त उर्जा को गतिज उर्जा में के रूप में अनेक चरोण में ADP के अनुबंदित किया जाता है क्यों करते हैं क्यों करते हैं क्यों क्या होगी इसमें मुक्त संपूर्ण उर्जा प्रकास उस्मा के रूप में एक साथ मुक्त हो जलने से जब जलेगा तो प्रकास उत्पन होगा चारो तरफ और उसमा यानि कि गर्मी उत्पन होगी आग जलने से तो प्रकास और उसमा दोनों उत्पन होगी एक साथ मुक्त हो जाएगी कि सोसन में ADP से ATP अनुनिर्वित होते हैं हमने अभी बताया कि सोसन अभिक्रिया अभिक्रिया अभी देखे जिसमें उर्जा मुक्त होती है एक अनुन ग्लुकोज की जलने से 38 अधिस अटीप उर्जा मुक्त होती है तो इसमें अच्छी कोई प्रकास और उष्रमा मुक्त होती है सोसन जो है समानिक्रिया समानिताब पर होती है पचीस डिग्री से पैटालिस डिग्री लेकिन दहन अभिक्रिया उच्छ पर होती है आप लकड़ी को जलाएंगे तो जलाएंगे तो कम से कम 90 डिग्री सेल्सियस या इससे भी ज्यादा डिग्री सेल्सियस पर जलेगा लगाव और 20-25 डिग्री सेल्सियस पर जलेगा नहीं क्योंकि आप लुवह जाएंगे जल जाएंगे क्यों जलेंगे यह हमारे साहीर के टमप्रेटर अप्मान भी सब्सक्राइब करने तो चोटे नुमें तोड़ता है और आक्सिकरन क्या होता है यहां भी तोहीं होता है भोजन का आक्षी करन करके छोटे उनों में तोड़कर उर्जया प्राप्त के जाती है तो इसलिए एंजाइम क्या हो सकता पढ़ जाती है यहां परसुसन में कि दाहन में ऐसी कोई सकता नहीं होती है इसमें एंजाइम क्या हो सकता नहीं होती है यह पेफ़डे का चितर आपको दीख रहा है कि हमने पहले हमपाई क्लेयर कर चुके हैं कि साइस में लेफ्ट और राइट देखना हो तो हम ऐसे पहले खड़े हो जाए और हमारा यह यह दाहिना हाथ है राइट है तो इधर राइट साइड होगा इधर हमारा बाया है तो इधर लेप्ट साइड होगा इसलिए इधर दाया फेफडा राइट लंगी है और यह वाला फेफडा बाया फेफडा आप दाय फेफडो तो देख रहे हैं इसमें तीन लोब है एक यहां से लाइन गई है एक यहां से लाइन गई है और यह पूरे लाइन है तो एक यह एक यह और यह तीन लोग हो गए इसमें केवल दो ही लोग है यहां से गया है और यह यहां से गया है एक लोग यह लोग यह तो इसमें दो सिर्फ दो लोग है तो दायां फेफड़ा में थ्री लोब होते हैं आप यहां देख सकते हैं सबसे उपर वाले लोब को सबसे नीजे वाले लोब को घ्रिज़ा किए एइंटेरियर इंफेर ईनफेर लोब बोलते हैं और मध्ध वाले लोब को मीडि लोब सकते हैं और इस इसे लिए कार में बड़ा होता है तिन लव होते हैं थोड़ा से बड़ा होता है और आपकर में चोटा होता है क्योंकि आपकर बाइब सब्सक्राइब चुपंगे में होता है यहां पर छोटा भी हो जाता है दो लोब होते हैं केवल दयावाले प्रब्राइब अब बड़ा होता है थ्ट्र इसमें तीन लोग होते हैं और सब्सक्राइब यह थोड़ा सो होता है यह सबदेख सकते हैं यह का फिकर है कि यह ऑटुक्त है इनके बारे में पढ़ चुके हैं इसके लेटल सिस्टम में रिप्सा यह इस टर्णम है इस्टणनी और निचे पसलियों के नीचे आपना यह आईश्टीत होता है और फेपड़े देखने से इस प्रकार लगा इधर का अई को सब्सक्राइब लगेगा अपको नेक्ष्ट देखते हैं कि इसके बारे में वाई जो है और जो है पहले जाती है एक पहले कहां जाएगी बाहर नासा चिदर में यह जो नाक का चिदर होता है बाहरवाला देगी बोलते हैं और यह द्ल squeezed अदर और जो नॉजल कवेटी बोलता है इसके बाद आंत्रिक नासा चिदर इसके अंदर जो नाक च्छीद्र होगा उसको अंतरिक नासा च्छीद्र बोलते हैं उसके बाद आता है ग्रस्नी फेरिंग्स यहां पर यहां से हवा आएगी सांस लेकर नाक से और यहां से भोजन गरहन कर सकते हैं तो इसे बोलेंगे जहां झांड जर acontece हे सांस लेकर आएगे मिन वाइप बोलेंगे और इसे बंगा आएगे तो वीनड पाइप अर फूड पाइब ज look जहां संवा कर जहां मिलते हैं उसी भाव को फेरिंस बोलते हैं उसके नीचे यहां पर गुति होता है झाहां पर उघ tendencies होता है चाहां पर जिसे बोलता है यहां पर होता है लेर्ञ स्वार्य आंत्र इसके बाद होती है लेरिंट्स के लाट होती है यह पूरी जुब ह시에 बुरह तरेकीया खहते हैं ड्रैकीया तो यहां पर स्वासनली त्रेकिया जो है तो भागों बढढ जाती है इधर एक वाग इधर इन दो भागों बढढ जाती है इन दूनों इह निकली हुय है निकली है इस प्रकार से बॉलते हैं कि उनिकलती है इसके बात प्रॉसनी से त्रीटीयग स मोः तो कहा रूप में तो दुविटेग्स लाखनी कि चोटी-छठी निकली होती हैं उसे स्वसानिकाय बोलते हैं मिल्कुल यह वाला उप्षिंव के समान उन्हें कूपी का बोलते हैं उसérique और निकाह आप समझ गया होगे और होती है यही से ब्लॉजन प्रोसेस होता है अभी समझाएंगे क्या होता है जहांसे बलड का फिल्टरेशन होता है अग्रशिनि फ्यारिंंग बने वBut have had निि भोजन पत्था सशभुसरण्पात संह्गम तो यहां पर वालब होता है यूवला वाल यह क्या करता है इस प्रकार से स्थिर होता एसिसर है कि अगर आप भोजण करण करते हैं तो खुल जाता है और उब साग चला से उफाक नदा है यह प्लाईप करो चला जाता है इसी निए कि गोजई अंगल कर सकते हैं नहीं कर99 Fr ज्यादा बात करते समय क्या होता है अगर गलती से थोड़ा बहुत गलती हो गई इस यूवला वाल्व के द्वारा और वह क्या किया खुला नहीं वह खुला मतल़ उल्टी दिसा में खुल गया तो कभी कभी चावल के दाने फंस जाते हैं नाक वाले यानिकी विंड पाइप सब्स जाते हैं तो किया थे उस समय अब बिंड विंड पय्फ घॉट तो नहीं होता है लेकिन अगर कभी हो भी आती है वह त्सक्राइब हिसको कश्रान की अ इस Orhan s weekend का व्यांसी हांसी 251 रख से गamosers में निकाल लिया हाथे समय थोड़ा कमी वकर वकर करें तो अच्छा रहेगा रसनी के आगे का भाग पर कंठ लेरिंग्स होता है जिसमें कई उपास्तियां स्वर्यंत्र वाइस बाक्स पाए जाते हैं इसका निर्मान निम्लिकी सनचनाव से होता है पंठच एपिग्लोटिस ग्लोटिस थायरा पेपिग्लोटिस को लिखा भी है उसे आपको याद नहीं करना है कि आपको इसे कोई याद नहीं करना है इसे याद करेंगे फैरिंग्स क्या है जहां पर फूड़ी पाइप मिलते हैं वह से बोलते हैं इसके बाद धौनी अंत्र इसमें स्वार रजू वोकल कार्ड होता है स्वार राजू होता है इसमें स्वार रंब्रoquता chodzi में कमपन करके ध libraries के आप झाल है लाज की जाती है ऑ बचता है उसी में companion होता है जैसे छोटे बच्चों को बजाने वाला या फिर एक वह होता है जब छोटे बचानर्ब चलते हैं तो फॉहिंपय μजयता है यहीं जूता में पीछे लगे होता हुटा है चोटा है फ् Εham चल् olmuş सिट्र में किया होता है एक पतलाइवर की अचार इतना पतलाइव फ्लस्टिक बना होता है और समें कंपन होता है वह बाहर लो debates से पैसर के साथ तो घुंट से नरी होती है यहां हम लोगों के अला हम उत्पन होते हैं तो कि हम आ reasons 1 से पस्षियों में सीरिंग से ऑप लिए फ़ुलाए रखते हैं कि आपको वले दीख रहे हैं ये कि यह करते हैं दरसल जब आएगी केूंब नहीं आएगी तुश समय तो यह फुला रहेगा नहीं आएगी पीचक जाए गया उस्चतने से बचाने के लिए क्या उसमें लगा रह झाले करता है और शवहाय रखता है नहीं देता है प्रवेश करके प्राथमिक द्वितियक त्रितियक स्वसनिय वड़ जाती अभी हमने दिखाया अभी इसको भी हमने दिखाया और एलवली ही जी हमारे कोशी कई कोशी थे उसी प्रकार से प्रणों की कया होती कि क्या होति ह coupled कि संघ्राच कि यह क्रिया आइसा करता है जो प्रिया है रखत को च्छानने वाले क्रिया क्यूपिका के द्वारा ही होती है इसलिए नंबर को ध्यान देजिए स्वक्षवास यानि कि सांस को अंदर लेना बाहर करना और श्वसण परेखर्या में अंतर देखे थे अभी देखा मने अब दोनों को डिटेल से पढ़ते स्वक्षवास को और स्वक्षवास को परेखाते हैं मतलब सांस लेना एक भावतिक क्रिया है अभी हमने पीछे दिखाए पीछे वाले स्लाइड में इसमें निम्लिकित पेसियों की सहायता से आक्सीजन वातावरण से फेफ़ड़ों प्रविश करती है कि सथे और फेफ़ड़ों से कार्बर डियॉक्साड वातावरण में मुक्त कर दी जाती है एक है कित इसमें कि इसमें इसमें तीन चीजह होती है डायाफ्राम होती है इंटर कास्टल पेसियां होती है और उदरी पेसियां होती है अब डामिनल मसल्स यह तीन होती है यह वक्षगुहा और उदरगुहा को अलग करता है डायाफ्राम अभी दिखाएंगे पिक्चर में वक्षगुहा उदरगुहा को अलग करता है इंटरकास्टल पेसियां पसलियों के बीच इस्थिक जो पेसियां होती हैं पेसियां उसे इंटरकास्टल पेसियां खाते हैं आप यहां देख सकते हैं कि यह दिख रहा है आपको उसे बोलते हैं इंटर कास्टल पेशियां पसलियों के बीच में यहां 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 जो मसल्स दिख रहा है इस पसलियों के नीचे उसे इंटर कास्टल पेशियां बोलते हैं और उद्री पेशियां जो आफ्राम के पास जो पेशियां होती उसे उद्री पेशिया बोलते हैं अब स्वक्षवास देखते हैं सांस लेते समय और सांस छोड़ते समय जो है सांस लेंगे अंदर तो इसे अन्ता स्वक्षवास या इन्हीलेशन बोलेंगे इंहीलेशन कि अंता स्वक्षवास दर्सल अंता स्वक्षवास दर सर नहीं इन्हीलेशन भूलेंगे क्योंकि इंस्पारेशन स्वसन की प्रक्रिया नहीं थे गैसों को अंदर खिचना यहां है और गैसों को बाहर छोड़ो ना इस है बॉसकते हैं इंगलिस का यहां भी ध्यान देंगे हिंदी तो कुछ भी चलेगा लेंग इंगलिस का ध्यान देंगे इस प्रेशन नहीं बोल सक देखते हैं कि जब सांस अंदर लेते हैं तो डायाफ्राम स्तीधा होता है कि और सांस छोड़ते हैं तो डायाफ्राम गुम्बदकार होता है कि यह डायाफ्राम अभी आमने दिखाया आपको डायाफ्राम है यह डायाफ्राम है यह सांस अंदर ले रहे हैं सांस अंदर ले करें तो क्या होगा दिख लेते हैं कि इस प्रकार अंदर जो लेके तो अंदर लें फिल लगए लगते हैं फुलने लगते लेगा क्योंकि यहां भर गई नहीं तो घृषर लए तो इस टेश से होता होता है ऐख च्शोड़ते समय क्या होगा इस डार्र प्रस्वेल respectful टेश में बम सब्सक्रायर तो च्ट चोड़ेंगे तो क्या होगा पुरन इसमें से हवा निकल जाएगी जो फेफड़ों में हवा भरी रहेंगी वह अधिकान सब्सक्राइब अधिकान सब्सक्राइब तो फेफड़ें थ्थूड़ा सा कम प्रसौन हो जाएगा तो यह पसलियां जो है कि नीचे की और आ हो जाएगा उपर से गुम्बदाकार प्रकार का डियाफ्राम हो गया वहीं कह रहा है कि डियाफ्राम च्छोड़ते समय गुम्बदाकार हो जाता है इंटरकास्टल पेशियों में हमने आपको दिखाया इंटरकास्टल पेशियों में संकुचन होता है सांस लेते समय है कि अक्वासलेंगे क्या होगा बाहिए इंटरकास्टल पेशियों में संकुचन होगा सांस लेंगे तो अंदर हवा संकुचन होगा तो अंदर हावा होगा अदर हावा हावा का दबा होगा तो यहां से रिप्स पसनी हो और अन्दर हावा है तो दोनू दबेंगे मसल पेशियां कि तुक्त संकुचन होगा कि इस चोड़ते समय आंतरिक इस्टल्काषटल में संकुचन होता है जब साथ छोड़ेंगे अभी क्या था अभी हम ने सांस लिया था तो यह इदर फेफ़डों में हावा भार है और जब फेफ़डों में हावा भार तो उपर से दबाव है पसलियों का नेठ प्रे सर टेवर्न आपन सर दाजिगर अपने में पर द्वाइब सीवर्ण फिर प्रकार्ष यहां पर नीचे वाली पहर बाएट अए पीछ शभूत यहां एक्षाए पर द्वांसीय सहे होता है क्या प्रेश प्रेसियंट जोय है और सांस लेंगे हम सांस लेंगे अंदर करेंगे तो कि हम नोगा हूं पर रो जब सांस अंदर लेंकि तरस्राइब सकता भखेंगी जब हवा का दबाउ बढ़ेगा और हबाउ बाउ बढ़ेगा उधरी पेसियों मेंध्रेशन हो आम यांप जो पयसियां in इसे में तो प्लिक जोड़ेंगे हवा यानिकी सांस बाहर चोड़ेंगे तो यहां के आगा दबाव कम हो जाएगा तो इसमें संकुचन हो जाएगा पुद्री पेशिया में तो यहां पर संकुचन होता है वक्षिगुवा थोड़ेंगे तो इस पूरे में हवा भर जाएगा तो फैल जाएगा इसलिए तो शीना थोड़ा हो जाता है जब भर लेते हैं तो भर जाएगा तो फैफटे फूल जाएँगे तो इसमें हो जड़ा जब एंगए तो यह जए तो छोटा हो जाएगा आये barragh हो जाएगा थोड़ाशन दिखा तो वक्ष घूआ कि आयतन में कमी आती है सांश छोड़ते समय अपने आप लोग समझ गए होंगे मुझे उम्मीद है कि तो में हम लोगों ने 16 परक्रिया को देखा डेटल्स में मेल में होती है पहला में में दूसरी में रख्त में परिवान और कुश्का में की क्रिया पहला है इसमें क्या होता है इंटर केस्टल पेसियां तथा उद्री पेसियों की सहायता से अंदर के साथ क्या होता है इंटर कास्टल पेसियों की साथ क्या होता है और क्समें फैले प्रवेस करती है तथा फेफणों से Carbon dioxide तथा Anni gas मुक्त होती है जब हम सांस अंदर लेते हैं अभी आपने देखा भी सांस अंदर लेते हैं तो आक्सिजन बाहर से आती है उसके साथ और भी अन्निगाइस से आती है वो फेफणों तक जाती है जब सांस बाहर छोड़ते हैं तो उधर से Carbon dioxide अब दूसरा रख्त के मद्ध गैसी बीनिमे तो फेफणों में कुपी काई होती है यह अंगूर के गुच्छे के सिमान की होती है इंडित्विस्द के द्वारा हुता है कि अब दरसल आप ऐसा कर सकते हैं कि आप बालू ले लिजिए ये आँटा ले ले लिजिए आठे को भीगों कर एक कपड़े में बांद दीजिए एक कपड़े में लेपेट कर कहीं रखने आप कई सुखे शेतर में सुखे जमीन पकतते रहाध देंगे तो आप और वहां से उठाएंगा तो वहां के जमें गिला हो जाएगा गिला कैसे हुआ क्योंकि अंदर से जो है और बाहर कम थी तो बाझ जयंकर ज्यान ज्यादा थी उदर से कम संख्या क्यों श्रौ सकते हैं चाहर जब सांस भर लेते हैं फेफणों में तो सारी कूपी काउओं में तीस क्रोण को पिकbet होती हैPE ऐसले कूपी काउओ में आक्सीजेन भर जाता है और उस पोसुभी जाता है और उदर से रख्त का है लग और सब्सक्राइब में चैबंडर कि यादा होता है और होता है dan नहीं होता है कि इधर जैदा है रख्ट में और किदर कम है पीपकाओं में तो इसी प्रास्स को डिफ्यूजन मेथड यानि कि बीषेन भी ती बोलते हैं तो यहां पर बीषेन के द्वारा जिसमें गैसे अपनी उच्छ सांधरता अमने जहां जिदर जाता होता है उधर से जब अधर कम होते हैं उदर के चल देते हैं ज्यक्ति संधरता से निम्न संधरता क कि और गति करने कि जब सांस लेते हैं तो फेफ़ड़ों में एक आक्सीजन की सांदरता अधिक होती है तो यहां से बीसराण द्वारा आक्सीजन रक्त में बिस्रित हो जाती है इसी समय रक्त में उपस्थित सीजन का परिवहन और कार्बन डायक्साट का परिवहन मुख्यूरुफ से यह होता है रक्त में आक्सीजन को दो प्रकार से विभिन निकोशिकाओं तक पहुंचाया जाता है इसी बिसराण को निकुत को से बायाक्सीजन द्वारा रक्त में पहुंच गया आक्सीजन और रक्त में उस समय नियुक्त तो यह पहुंच जाएगा sigu APIgend राफ Ensuite को करते हैं तो विसरिन के तवारा आख सिजन कहां आ गया है रैसे में अण्युवर्ण है टोढ़ इस इसमें दो प्रकार से परिवर्न और सकता है एक आकशी हीम ग्लूबीन की रूप में अरेक प्लाजमा में घुलित अवस्था में existem अंक्सीमोगलोबीन आक्सी का मतलब आक्सीजन अक्सीजन हीमोगलोबीन है अप जानते हैं रखते में हीमोगलोबीन होता है ने ह Continue लो अप्रक्त और जो आरें, कमपांड़ंड जो हमें इसा लाल रंका होता है और मिलके दो नों लाल तो इसलिए पूरह का लाल रंका होता है और इसलिए स्कारंग करने होता है तो रख्त मैं यहां होता है हम मोग्यरा हम धी का मतलब रख्त से परिवहन करती है उसका हम उच्छाट तीन परज़्मा में घुली तवस्ता मुतरक्त में जानते हैं कि ब्लाजमा होता है करिकाइं होती है प्लाजमा यह एक हम लोग होते और प्रकसेंट होते हैं प्लाजमा होते हैं तो नि गुल गुल कर पहुंचते हैं निसाथ कार्बनी सतबार कार्बन कोशिकाओं तक पहुंचायी जाता है लाया जाता है अगलो जो एक्सिकाओं के पास था उसने शें लिया और इसे आक्सिकरन करके एक सी ओ टू चुछ नहीं चोड़ा क्या कार्भन डाया जाएगा फेफणों के पास लाए जाएगा और फेफणों के पास रख्त में रहेगा और वहां पर रख्त में प्रवाप्र रख्तिप्रवाँ होता रहेंगे तो कुपिकाओं में कार्बन टायक्साइड उससे में नहीं होगा हुआ रख्त में होगा उसी समय आयन के रूप में माइज रूप में माइज और 3- Kate रूप में यहीं को बाइगार्य कांपन भर वह हлись का इसने होन जितने भी करबन ठार्थाथ करिवांद इसके होता राइक अनलएम से जैसे CO2 carbon dioxide plus gel carbonic inhydrate के माध्यम से H2CO3 बनाते हैं यह carbonic inhydrate के माध्यम से iron में तूट जाता है यहाँ तोड़ेंगे तो क्या मिलेगा H plus मिलेगा H plus अलग हो जाएगा तो क्या होगा HCO3 minus H plus और HCO3 minus की रूप में तूटेगा और यह इसी को बोलते हैं bicarbonate iron बोलते हैं इसी के माध्यम से खेफणों तक पहुंचाया जाएगा 70% carbon dioxide को बाकि carbonamine hemoglobin के रूप में पहुंचायाएगा carbonamine hemoglobin carbon dioxide carbon dioxide और hemoglobin तैसे यहाँ पर क्या था oxygen का hemoglobin के साथ परिवहन उसी प्रेकार से carbon hemoglobin को मतलब carbon dioxide का hemoglobin के साथ परिवहन इसे carboxy hemoglobin बोल सकते हैं carbon dioxide का hemoglobin के साथ परिवहन तो तो कार्वाइमिन hemoglobin बोलें जाय कार्वोक्सी hemoglobin बोलें दोनों एक ही बात हुई इसके रूप में लगवक 23% carbon dioxide का परिवहन होता है यह मतले हीमोग्लोबीन है है मतले हीमोग्लोबीन को बोला गया है एच बी प्लस सी ओ टू यह क्या करेगा हीमोग्लोबीन के साथ जूड कर परिवान होता है 23% और बाकी बचा कितना 70% परिवहन यहां हो गया आयन के रूप में 23% यहां हो गया और बचा कितना साथ परसेंट तो साथ परसेंट कार्बन डायक्साइड जो है कि अब एक है स्वसंगुडांक रेश्प्रेट्री प्षेंट और रक्यू इसे बोला जता है आर्क्यू इसे बोला जता है आर्क्यू का मतलब रेश्प्रेट्रीक क्या है तो जितने भी कारबन डायक्साइड मुक्त हुए है यहां तो संग्डांक क्या है जितने जितने हमने आक्सिजन को ग्रहन किया है थार जितने कि मुक्त कारबन एक्साट की मात्रा प्रते में ऑशोशित आक्सिजन की मात्रा किसी को बोलते हैं स्वसंगुडांग जैसे यह आपको आपके शामने है ग्लुकोज है और यह अञे एक चया और यह बन गया यह च disp बना और प्लस उर्जाओं सो गई और मोखेते क्या था वर्जामुक्त करना यह यह स्वसन अभी स्वसन कि यह यहां पर क्या हुआए यहां पर क्या अगुह क्या बना क्या बना मुक्त कार्बन डएक सकते मात्रा कार्बन डएक कितने अड़ों मुक्त हुए है तो सीक्स हो गया और नीचे भी सिक्स हो गया और दोनों मिलाकर वन हो गया तो आप से कोई कोईश्चन पूझ जाता है। कई वन यर पूझा भी डार्वरेक्ट कर सकते हैं कि स्वहसं अभिक्रिया में घॉसंभाइग्nam 8 होता है आप आप डाइरेक्ट याद कर सकते हैं या इसको आप समझ गए होगे मुझे उम्मिद करता है हम उम्मिद करते हैं कि आपको समझागे सोसन गुडांग को गैनांग स्पाइरो मीटर के द्वारा माप आ जाता है इसके द्वारा माप आ जाता है गैनांग स्पाइरो मीटर के द्व स्पाइरोमेटर से क्या ना पेंगे स्थोसन गुड़ांग को ना पेंगे किया जाता है मनुष्य में प्रती मिनट 14-16 बार सांस लेता है एक सांस के साथ लगबग थांस इमले गैस का अंतर ग्रहित किया जाता है तथा पांसे में गैस का सांस किसा छोड़ी जाती है एक बार जब रती मिनट में कितना लेंगे यहां प्रती मिनट होता है यहां कि साथ लिटर से आठ लिटर वायू अंदर जाती है एक मिनट में और बाहर आती है इतना ही एक मिनट में इसे ही बोलते हैं टाइडल वालूम यह बोलते हैं टाइडल वालूम बोलते हैं अंता स्वसनित आरक्षी आयतान और बही स्वसनित आरक्षी आयतान हमने अभी देखा यहीं पर एक बार समाने मनुस एक बर सांस लेता है तो पांस मेल लेता है और छोड़ता है तो लग पांस मेल छोड़ता भी है तो यानि क्या सालिटर तो पांस मेल छोड़ता क्या है पां काई चोड़ाना बल पर उसक लेने को अंतना सुसनित आरख्चि आतन अंता मतल अंदर लिना औरkor बही मतलब भाहर फ्यकना ə तोimdi स्वस्णित आ Untyतना को मतलब बल पूरख्ष बहार फ्यकना जी से कि इतना बलव पूरग अंदर किया इसी प्रेकार से सांदर आ तब बलव बाहर फेंगेगे तो अगर अंता सवसान ने कि बलव पूरग बाहर सांस अंदर लिये तो इसमें पचीस सव से तीस सो एमल पचीस सव से तीन हजार एमल आप सांस अंदर ले सकते हैं कितना पचीस सव से तीन हजार एमल सांस अंदर जाता है सम्मान ने सांस लेते हैं तो उतना नहीं जाता है लेकिन बलपूरक अगर लेते हैं तो पचीस सव से तीन हजार एमल सांस अंदर ज पाएंगे कुछ फेफड़ों में रहा जाएगा इसलिए यह जो है एक हजार से 111 होता है बलपूरग जब सांस चोड़ते हैं तो यह जोड़ पाते हैं पान से यह जोड़ते यह जोड़ते हैं कि अपम उतना ही चोड़ सकते हैं जीतना उच में है यह जैसे ये झाल टब आप इसमें से पाइप जोड दीजिये और इस पाइप को खोलेंगे इसका पानी प्रने लगेगा और कब तक बहुत का फिरग और पिरेगा जब तक दोनों का लेबल समानना हो जाएगा तो पानी बना बंद हो जाएगा उसी प्रकार से आंदर सास भरी हुई है बाह तो इतना ही लगभग फेपड़ों के अंदर भरी होगी तो दोनों मिलाकर इतना हो जाएगी कि अगर 223 हो जाएगी कि अरक्षी आयतन क्या होता है रिजर वालूम कि अभी मैंने जो बताया वही आरक्षी आयतन होता है क्या बताया मैंने आप बलपूरक फेकते हैं सास बाहर तो सास बाहर फेकते हैं तो आप उतना है जतना पिशक्षण प्रहर है उस सब्सक्राइब क्योंकि यह वला नियम्लागूं हों कि यह पानी भरा इसमें और इसमें पानी भर आइथ तक समान जब तक तक पानी बहेगा समानों जाए निकी दोनों तरक पर प्रेशर समान हो जाएगा तो इससे जाना नहीं सकता है तो अ रक्ष्या आयतन क्या है आरफ्षह में मतलब फेफ़ड़ों में आ गया है तो भी नहीं गया है बाहर तो ऊग्ष। कितना है 11 सबसे 12 से मेल होता है जितना अपने बल पुरोक लाग चोड़ा 11 से 10 सबसे 11 सबसे 12 से मेल होता है बल पुरोक सांद शोड़ने के बाद फेफड़ों में उपस्तित वाय। इसे बोलते हैं अरक्षी आयतना अब तक आप समझ गया हों कि मुझे उमीद है कि खुछिकाओं में सब्सक्राओं किवता है औंव ब्रकार का होता इशद रस gebeरेशन जुआ कि दो परकार का अनॉक्त सबस्ट कर चुके है दोनों को इन अंतर भी पर सबस्क्रेवट करेंए ज्लेक्टी सबस्क्राब्रग डॉध्ट योже घृट्टी कई-दौन और प्रकार होता है निए इसमें होते हैं इसमें दॉ प्रकार का होता है , श बहुता है , रहा है , होता है , और इंजाइमों की साहता से अक्सिजन के अनुपस्तिती में कार्बानिक भोज्य पदार्थों के अप घटन को ही अनुपस्तिति में पदार्थ बनता है यहां पर आख्षिक्रन नहीं होता है पीछे देख चुके कि आठाद काते हैं इस बात ठोढ़ देखें इस लाइन को बहले है यहां पर अक्षिजन नहीं है अक्षिजन नहीं लेकिन आप गटन के बाद कार्बनिक पदार्थ बनते हैं जहां होता है और यहां भी बनते हैं जैसे लेक्टिक अमल एथिल एलकुहाल हमने देखा था ना अनाकशी सोषन में च्टू यह फाइप और इसमें कार्वन है तो कार्वनिक पदार्थ से बोलेंगे तो पदार्थ है तो बेक्टरिया कवक जल मंगने परओदों में अनाक्सिस्टन होता है अल्को रिकलवन अनाक्सिटन हमने बता है दो प्रकार का होता है इसे होता है इस क्राइब में ग्लाइकोलाइसिस गलाईको मतलब गलुकोज गलाइकोल मतलब गलुकोज और लाइसिस की स्टीप हमने बताया था this Talk मतलब किसी चीज की चीज पंडिए कउछिव कमी फोसिक". हम बता चुके हैं उसी प्रकार से हूंत. मतलब होता है लाइशिष लाइशिष मतलब किसी चीज के अधिक्ता और लाई मतलब कि किसी चीज का दिखता हुई है किस से हुई है तो ग्लुकोज का मद्म से कुए sex हैए यहनिकि अबू कोज ने लाया किसी चीज के धीकता किसी के धिकते हैं कि लायको लाय आई जूसर आप इस परकार साहत करते हैं छाकरम जाफया लिब disappointing देखता है किसे दिखता लाया भी देखते हैं इसके हमें तə ग्लाइकोलसि सर्फपन à जैने कि Goldнолог बना अबिस्धेख़ कैने रहता है नहीं के तलोगत की चांपल ल। आप इसमें पीछी देखा था और तो पायोगत को होता है इसका शिर्फ एठा रखता सब्सक्राइब गलाइक को इस ग्लाइक कुला इस उसके बाद या उसकेis ंघ dpl यहां पर याक बतर होंgovern और यह सिर्फ यह हैं फिर का अल्का हाल बन में नाम में मतलब लाष्टरइब के पाहल बने गाज एäg बनेगा लेक्टे को सबुर्ज दिखंश यहां पर व Cass's की प्रकृत्रीया हां भी हो गंपनेगा एनकी गिलोकोश से पायरी क्तिक बनेगा o लेक्टिक हमल बनेगा इसका पर आख कर लेंगे इसका एक्जामपूल होगा एक दूसरे याप यहाद कर जाएगा जाएमसिस इस क्या है अब आयू शेसन को दर्साने उति बरकनर परितनर के सांटिस्ट का नाम है तब बर्कनर ने इस्ट को पाउडर के रूप में पीस कर सरकरा बिलायन में मिलाया इन्हों ने क्या किया इस्ट को उठाया इस्ट और इसको पाउडर के रूप में पीस दिया और सरकरा बिलायन में मिला दिया इस पर्यूयटित को बदल हुल आli MA इसके बाद इनको मिला गया ऑली वर्त कि अगया इस्ट को पौोडर यख में उठाया और स्रक्राः बस्ता अपर स्वाइस मिलाने के बाद इनको इंकर और रुपां तरित होने लगा क्यों इत Mormon में भी जाईकने में किदग कारण कई गासे नाम नाम पर यह जैमरें मुझा किप्रक्रिया होने लगी किस एंजाईम कारण car प्रक्रिया जाने के थें दो प्रक्रिया नियुक्त अभिक्रिया बोलते हैं अब आयो यह मतलब कि अनाक्सिस अभिक्रिया महत्वा जैसे ब्रेड केक पेश्ट्री निर्माण में यहां पर इसका महत्व होता है क्योंकि अगर आंक्सिजन देंगे महाँ पर तो आंक्सिजन के वज़ा से यह ब्रेड के कित्यादी सब खराब हो सकते हैं इसलिए महाँ पर आवायो सुसन करा जाता है इन एरिविक रेस्परिया जाता है तो बेकरी उद्द्योग में इसका महत्वा इसका जही चाच बटर उ सरहे देखा किडवन जाइमें की साथ से करें लें लगता है तभी तो यहाल बनता है क्यूंध एनक1 इस में इसंहें में इसमें पल्सफ हो रहाम और मंन Kash Mich Si ऍकतेवं में इससे डोज आएगे ऑर सिकंटारिचर्थिए इसके आगेला स्लाइड में साइगा सिकंड़िचेफ जोड़ने के लिए एक अभीक्रिया वह जिसे लिंक अभीक्रिया बोलेंगे देखते हैं पहले एना और आक्सीसुशन की उपस्तिति में को सिकायों संगरीत भोजन का अक्सी करन होना ही आक्सी सुशन कहलाता है हम लोग कई बार देख चुके पीछे यहां होती है इसके बाद में चलता है यहां भी ग्लाइकोलाइसिस की क्रिया होती है तो इसके बाद माइट्रोकांड्रिया में चलता है यहां भी ग्लाइकोलाइसिस की अधिक्ता करेगा प्रक्रिया अनाक्सी सुशन में भीasia होती है लेकिन प्रक्रिया में वहां पर कुछ और बनता यहां पर कुछ लुटनों में होने वाले इसमें ग्लुकोज से पार्विक अमल का निर्मान होता है। इसे इम क्रिए म क्रें को हैं कि मतलब अव्भ और सचन तो इंस इन तीन सायंटिस्ट लो तो साहे इंत Alone को समझाया अब होता है उत्पादन होता है उत्पादन उर्जा कितने होता है तस एटीप खर्च हो जाती है इस परसेस में लाव कितना हुआ दस में से ग्लाइकोलाइसिस में क्या होता है ग्लुकोज से हमल बनता है और इस प्रग्रिया में कितने एटीप भी ना मिला हमको आठ एटीप उर्जा मिली है चलता है सिकंड डिस्टेज में और सिकंड डिस्टेज और सिकंड डिस्टेज के जोडने के लिए अभिक्रिया होती है लिंक से पहुंचता है द्र ग्लाइकुलाइस हो गया इसके में ट्रीकेश में जाएंग है इसके निरमाढ मतलब कारवन लेक्साट की कमी करना अक्षिडेटीव होता है कारवन डाइकसाट क्या मिकरना यानि कि आक्सीजन जाएगा ग्लुकोज को जालाएगा कारवन डाइकसाइड मुक्त होगा यहां से एस अधिक्रिया में तु एनेटी के एफचान से 680 प्रॉजा में इसक्स एटीप में 680 प्रॉज़ा में इससे हेंसन किरप स्नमर्न बताया था और उनीक की नाम पर इसे सेकेंड रिश्टेप को क्रेपस चक्र बोलते हैं में चक्रकर के चलन में सिटिलग्ओं एंज़ाइम द्वारा नियूंद जम्स द्वारा अटिसन ग्रिंग कर दोर्डक नू कर दोरते प्थांस निर्मान इर 1700 कर से ऑल्ट बनता है और छा दो आ इसका नाम जरूर याद करेंगे आप लोग फास्पोरी लिकरन यानि कि फास्पोरस का आक्सी करों फास्पोरी लिकरन एने दी एच और एफडी एच टू का मतलब हता है कि एक अनुसे एक अनुसे दो लिखे तो यहां से तो तोटल पर कितना है और यहां इए खर्च नहीं यहां पर स्कर्ण श्टम में पूर्जा खर्च नहीं होती है। इस लिए इसे क्रेप्स चक्र को सिट्रिक अमल चक्र भी बोलते हैं क्रेप्स चप्ड का एक और नाम है सिट्रिक अमल चक्र सिट्रिक अमल चक्र क्यों बोलते हैं कि सिट्रेट का उत्पादन होता है यहाँ पर आक्सी स्वसन के अंत में पूल आठ एट एपी छैट एपी चवीश एट एपी आठ एपी फर्स्ट इस्टेप से मिली है और सब को मिलाकर कितना हो गया और तीस एट इ यह में लाश्ट में 38 एट इपी उर्जा का निर्माड होता है कि हम लोग देखें न सिक्सिक्स एच बार ओ सिक्स ओटू गोई टूटू प्लस एच्टू ओ प्लस 38 एट एपी उर्जा यह अभी तक यहां लिख रहे हैं अब 38 एपी लिख रहे हैं क्योंकि हमें पता चल लिख रहे हैं जहां 38 एपी किसे जहां मिलती आठ एट एपी फ़र्ष्ट से मिलती है और चौविश एट इपी सिकेंड इस्टेप से मिलती है टोटल मिलाकर 38 हो जाती है एक नोट देखें तंत्री का को सिकाओ निवरांस में और पेशिकोष्ट को यहां मसल्स में तो निव छोम एक लंक से एटिपी खर्च हो जाती हैनिए की Catholic को हटा है बाकिसर कितना की लाकुलक इसी समीं कितना बनता है लेकिन यहां तो तो टेपी तो टोटल कितना हो गया 36 एटेपी तो ध्यान देंगे तंत्रिका को सिकाओं में में जब स्वसन होता है वहां पर जो है जो दो आटिस एक समलों एक पांच कीलो कैलोरी आक्सी सुसान क्या होता है यह ग्लुकोज है यहां से यहां कर जुड़ा आक्सीजन बतल गया किसमें कारबन डायकसाइड और जल में और हमें उर्जा मिल गई उर्जा कितनी मिली 38 एटीप उर्जा मिली इस आपवाद को छोड़ दिया जा तो उर्जा कितनी मिली 38 मिली और कैलोरी में कहते तो में मिलते हैं एक इटीबी वर आब आट दसनलों एक पांच कैलेडी होता है और 38 एटीप उर्जा मिलती है तो तीन सब्सक्राइब यहां पर कम है तो चाहसाव श्यासी का तीन सब्सक्राइब कितना हुआ केवल 45 परसेंट ही हो रहा है केवल 45 परसेंट ही हो रहा है क्या कहता है सिदांत कहता है सिदांत कहता है ग्लुकोज का अक्सिकरण होगा तो इसके बाद उर्जा मुलेगी उर्जा जो मिलेगी कितना मिलेगा 686 Yogili मिलेगी लेकिन हम लोग देख रहे हैं कि एग 45 परसेंट है इसलیए खिँसी किणी कितने होती है ज्यान का गया हम की सब्सक्राइब कितने होती है आपको आपसंदेदेगा 45% 55-50% 55% तो आप बताएं कि अंक्सी सवन की दक्षता केतने परसंट होती है क्यों 45% ही होती है तो पर नियुक्त परसंट हो गई तो कि 45-50% उर्जा जो कहां जा रही है हमारे सरीर का टेंपरेशर बढ़ाने में यहनिकी 37 डिग्री उसको करने में यहनिकी इसमया देने में सब्सक्राइब 45% उर्जा जा रही है इसलिए आख्षी सवन की दक्षता एफिसेंसी के वहल 45% ही है तो सन का महत्तों क्या है सब्सक्राइब करना ही है सरीर से बाहर छोड़ा जाता है अगर लागतार बाहर छोड़ते रहे तो बाहर छोड़ना ही पड़ेगा जैक होता है जब हम सवसंतविद अंदर जाता है लिए रम जाता है प्रम जबsom सब्सक्राइब मिल जाता है उससांत बाता टेतमी के शतता है उर्शा होता के संदर्ता बढ़ा तो क्योंकि से चलेगी पिंदारिया रहा है यानि कि में घती पेड़ा कर रहा है कि और शहीं के लिए यह भी गती कर सकते हैं तो घती होती यहां सभी आती है सांदर ढगाटा देते हैं संसं के दोरान सरजित होने से सज़ें न्यमन होटा है अब हम ये अब लोगों ने देखा कि कि अलिफन टालिस परसेंट होती है बाकी 55% उर्जा स्टारिक दीघर करने में जाती है सब्सक्राइब करने में जाती है मुख्य सवस्ण यंग देख लेते हैं लाश्ट स्लाइड में प्रम्ख जन्तुवा कमुख्य सवस्ण यंग क्या है है तर्स रुकाओं का हम लोग तर्स पांच भागूं बटे हैं मत सुबाचर सरुष्री पक्ष्य और अस्तंदारी पांच भागूं बटे हैं जन्तुवर्कृण वाले टापिक से में बता चुका हो इसको ऑघिकां साकसुर के यह आर्था पढ़ा इसको दियान देंगे बाकी इस चीज को तो समाने नियम के साथ आप देख सकता है जनतु वरकण में देख चुके हैं आपको याद भी होगा मुझे उमिद है कि अभी के लिए इतना ही आज का चैप्टर यह संतत्र रेस्ट्रेश्ट खतम हुआ वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर देजिए चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए और कुछ कमेंटमेंट कर दिया कर यह अच झाल